Hello guys and welcome back to my YouTube channel क्या आपको और कि the roundest object के बारे में पता है और क्या आपको पता है कि natural और cylinder oxygen में क्या फर्क होता है ऐसा ही दिमा को चक्रे देने वाल रेंडम और महाराज फेक्स को जाने के दिर मेरी चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरा वीडियो अपलेड होता है आपके मुबल पर नोटिफिकेशन में जाए Thank you Fact No.6 क्या आपका पता है कि बांगलादेश जूट मिल कॉर्पोरेशन ने एक प्लास्टिक जैसे तिखने और फ्वील करने वाला बैक बनाया है Fact No.5 आपको डिजनी लेंड के बारे में तो पता होगा जहां पर बच्चे जाके एंजोई कर सकते हैं बट क्या आपको पता है कि रश्या में अभी एक मिलिटरी डिजनी लेंड बनने वाला है जहां पर वेपेंड लवर्स अपने वहां पर जाकर वेपेंड चला सकते हैं और वहां पर टैंक्स और बहुत सारी अधर मिलिटरी सॉलिटरी आइटम्स भी रखे हुए है Fact No.4 आपके स्क्रीन पर अभी जो पीजन है इसकी कोस्ट है अराउंड 1.4 मिलिएन डॉलर्स इस पीजन का नाम है बेल्जियन पीजन और इसे सूपर डूपर नाम के एक चाइनिस इंडस्ट्रियल ने खरीदा है उसका कहना है कि ये पीजन का शेप और कलर सबसे अलग है और इसकी आइस बहुत ही ज़्यादा ब्यूटिफुल और लावाईश है Fact No.3 आपके स्क्रीन पर अभी जो स्फियर है ये कोई मामूली स्फियर नहीं है इसे बनाने के लिए साइंटिस्ट ने 1 मिलियन डॉलर से ज़्यादा का सिलिकॉन खर्च किया है और इसकी कोस्ट है एप्रोक्सिमेटली 10 मिलियन डॉलर और ये वर्ल्ड का दे राउंडेस्ट अबजेक्ट माना जाता है Fact No.2 आपको तो पत्ता है कि हमारे एडिया में अभी कोविट क्रैसिस चल रहा है जिससे ऑक्सिजन की बहुत ही ज्यादा कमी हो रही है बट क्या आपने कभी सोच है कि हम डायरेक्ट नेचर ऑक्सिजन क्यों इन्हेल नहीं कर सकते हैं क्यों हमें सिलिंडर ऑक्सिजन की जरुवत पड़ती हैं उसका रीजन यह है क्योंकि नेचर में सिर्फ 21% अक्सिजन होता है और सिलिंडर में 98% आक्सिजन होता है बट उसे निकलना बहुत ही time consuming और effort वाला होता है इसलिए oxygen की कमी हो रही है Fact No.1 के पहले अगर आपने पहले सही मेरी चानल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस कर दिया हो तो thank you very much अगर नहीं किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस कर दिजी ताकि मेरा वीडियो अप्लोड होता ही आपके मूबाल पर नोटिफिकेशन मिल जाए आपको तो पता होगा कि गोल्ड हमारे अर्थ पे बहुत ही रह चीज़ है बट क्या आपको पते कि अगर हम अर्थ पे गोल्ड की लेयर बिजह है तो वो अर्थ को 4 मीटर उपर तक डग सकती है और क्या आपको पते कि गोल्ड हमारे अर्थ पे एक एस्टरोइड से आया था क्योंकि अर्थ पे जो gold पाया जता है वो अर्थ के formation से 54 years पूरा ना है और उस वक्त अर्थ पे asteroids के बारिश होती थी एक asteroid है जिसका नम है Psyche 16 और ऐसा माना जाता है कि उस पे 10,000 quadrillion dollars के gold और diamond results है इसे लिए NASA और Chinese Space Agency और SpaceX जैसी एजन्सी उस पे drilling करना भी start करने वाली है